Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों UP POLICE ऑल शिफ्ट के क्वेश्चन हम करा रहे हैं, ठीक है, और आप सभी रेगुलर वीडियोस को देखिए, जिससे कि जिन बच्चों का एग्जाम हो चुका है उनको भी पता लग जाए कि हम क्वेश्चन सही करके आए हैं या गलत, और जिनका एग्जाम नहीं हुआ है उनको यह मालूम हो जाएगा कि किस तरीके का पैटर्न UP POLICE के एग्जाम में पूछा जा रहा है। तो आप रेगुलर वीडियोस को वॉच करिए, ठीक है, जिससे कि आपके एग्जाम को अच्छे से सफलतापूर्वक पास किया जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योग 40 है तथा उनका अंतर 6 है, तो बड़ी संख्या क्या होगी? देखिए यहां पर बड़ी संख्या पूछ रहा है, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। बड़ी संख्या भी पूछ सकता है, छोटी संख्या भी पूछ सकता है, ठीक है, कुछ भी पूछ सकता है। दोनों संख्याओं का गुणा पूछ सकता है, एलसीएम पूछ सकता है, एचसीएफ पूछ सकता है, कुछ भी पूछ सकता है। बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं यहां से। चलिए, आपके पास योग है तो आप योग को लिखिए, योग आपके पास 40 है, ठीक है। आपके पास अंतर है, अंतर को भी लिखिए, अंतर आपके पास 6 है। अब हमें निकालनी है बड़ी संख्या। तो देखिए बड़ी संख्या निकालने का सबसे बढ़िया तरीका यह है कि योग और अंतर दोनों को जोड़ लीजिए। दोनों को मैं जोड़ूंगा 46 हो जाएगा, ठीक है। दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड कर दो, आप 2 से डिवाइड कर देंगे 23 आपकी बड़ी संख्या हो जाएगी। बड़ी संख्या पूछ रहा था, बड़ी संख्या पता लग गई हमको 23 है। अगर छोटी संख्या पूछ लेता तो कैसे करते भाई? देखो छोटी संख्या पूछता तो हमारे पास जो योग है उस योग को लिखेंगे, जो अंतर है उस अंतर को भी लिखेंगे। छोटी संख्या के लिए दोनों का अंतर करते हैं, बड़ी संख्या के लिए दोनों को जोड़ते हैं, छोटी के लिए दोनों का अंतर करते हैं। तो 40 और 6 का अंतर मैं करूंगा 34 आ जाएगा, ठीक है। दोनों का अंतर करके 2 से डिवाइड, ठीक है, आप डिवाइड कर दोगे 17 बार में जाएगा, ये छोटी संख्या हो गई। तो अब यहां से क्वेश्चन मैं बता रहा था, देखिए कितने बनते हैं, एक तो बड़ी संख्या, एक छोटी संख्या। कभी वो ये भी कह सकता है कि बड़ी संख्या और छोटी संख्या का जोड़ क्या होगा, दोनों को जोड़ दीजिए। यह भी पूछ सकता है कि दोनों संख्याओं का गुणनफल क्या होगा, दोनों का गुणा कर दीजिए। यह भी कह सकता है कि दोनों संख्याओं का एलसीएम क्या होगा, दोनों का एलसीएम निकाल के बता देना। बात समझ में आ गई ना? चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योग 36 है तथा उनका अंतर 12 है, तो छोटी संख्या क्या होगी? देखिए दो संख्याओं का योग कितना आपके पास 36 है, ये योग है, अंतर कितना है 12 है। अब छोटी संख्या निकालनी है ना, देखो ये आपके पास योग है, ये आपके पास अंतर है, ठीक है, छोटी संख्या के लिए मैंने बताया दोनों का अंतर कर दो, दोनों का अंतर करेंगे 24 और दो से कर देंगे इसे डिवाइड, तो आपकी छोटी संख्या निकल के आ जाएगी 12। ये छोटी संख्या है और पिछले क्वेश्चन में मैं अच्छे से बता चुका हूं इसको, तो ऐसा कोई भी बच्चा नहीं होना चाहिए जिसकी समझ में नहीं आया हो। बारह संख्या आपकी छोटी संख्या है जो कि बी ऑप्शन में दिया गया है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का योग पिचहत्तर है। योग कितना है भाई? योग है पिचहत्तर, सेवेंटी फाइव। अंतर है, अंतर कितना है भाई? Twenty five. तो दोनों का गुणनफल क्या होगा? यानी कि इन दोनों का गुणनफल नहीं पूछ रहा वो, वो पूछ रहा है कि हम पहले बड़ी संख्या निकालें और छोटी संख्या निकालें फिर उनका गुणा करें। तो सबसे पहले बड़ी संख्या निकालेंगे तो मैंने क्या तरीका बताया, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर दो, यानी कि पिचहत्तर पच्चीस सौ, दो से डिवाइड कर दूंगा, पचास बड़ी संख्या है। ठीक है, छोटी संख्या निकालने के लिए मुझे क्या करना है, योग लिखना है पिचहत्तर, अंतर भी लिखना है, अंतर मेरे पास पच्चीस का। छोटी संख्या के लिए दोनों का इनका अंतर कर लेते हैं तो अंतर आएगा पचास, दो से कर देंगे डिवाइड, छोटी संख्या होगी पच्चीस। अब इनका क्या करना है, मुझे गुणनफल पूछा ना, अब इन दोनों बड़ी और छोटी संख्याओं का मुझे गुणा करना है। पच्चीस पच्चे एक सौ पच्चीस और एक ये जीरो यानी कि बारह सौ पचास, दोनों का गुणा हो गया। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही। अगर वो ये कह देना कि गुणनफल क्या है, छोटी संख्या बड़ी संख्या का गुणनफल उसने नहीं बोला था, तो बहुत से बच्चे ऐसे भी होंगे जो केवल इन्हीं दोनों का गुणा कर देंगे और उन्हें आंसर मिलेगा नहीं फिर। समझ गए ना, ऐसा नहीं करते। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योगफल आठ है तथा उनका गुणनफल पंद्रह है, तो उनके व्युत्क्रमों का योगफल क्या होगा? व्युत्क्रम, व्युत्क्रम का मतलब उलटना। ठीक है, चलो योग आपके पास कितना है, योग आपको दिया गया है आठ, गुणनफल आपको दिया गया है कितना, गुणनफल दिया गया है पंद्रह, तो व्युत्क्रम का योग क्या होगा? कुछ करना ही नहीं है। अगर ऐसा सवाल कभी भी आ जाए तो कुछ करना ही नहीं है। जो योग दिया है ना, पहले योग दिया गया है, योग को ऊपर लिख लो, बाद में गुणनफल दिया गया है, गुणनफल को नीचे लिख लो, सवाल इतना ही है बस, आंसर आ गया। आठ बट्टे पंद्रह आंसर आ गया। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब, कुछ करना ही नहीं है। इससे आसान ट्रिक भाई और मैं क्या बताऊं, कुछ करना ही नहीं है। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी संख्या को 114 से भाग देने पर शेष 21 बचता है, यदि इस संख्या को 19 से भाग देने पर शेष क्या बचेगा? ऐसा प्रश्न रहता है, आपके पास तीन संख्याएं होती हैं, पहली संख्या 114, दूसरी संख्या 21, तीसरी संख्या 19। उसने बोला है 19 से भाग देने पर, इस 19 से भाग, तो 19 से भाग हमें कौन सी संख्या में देना है? हमेशा याद रखना बीच वाली संख्या में देना है।
कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तीसरी संख्या का भाग दूसरी संख्या में देना है, तो मैं क्या करना है, 21 में भाग दूंगा 19 का, 19 एकम 19 कट जाएगा ना, 21 में से 19 कट गया तो दो शेष बचेगा। ये बात आप अच्छे से जानते हैं, दो शेष बचेगा यहां पे, दो, जो कि हमारे बी ऑप्शन में दिया गया है। क्लियर हो गया ना सवाल। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, यदि किसी संख्या को 35 से भाग देने पर 4 शेष बचता है, यदि उसी संख्या के वर्ग को 5 से भाग दिया जाए तो शेष क्या होगा। देखिए पहली संख्या 35 है, दूसरी संख्या 4 है, तीसरी संख्या 5 है। मैंने आपको बताया है कि तीसरी संख्या का डिवाइड हमेशा दूसरी में देते हैं, लेकिन 4 में तो डिवाइड जाएगा ही नहीं भाई, 4 में 5 से डिवाइड जाएगा ही नहीं। क्या करना है, प्रश्न को ध्यान से पढ़ लीजिए, आंसर मिल जाएगा। 4 शेष बचता है, उसी संख्या के वर्ग को, संख्या के किसके वर्ग को, वर्ग को 5 से भाग दिया जाए, वर्ग को 5 से भाग दिया जाए, यानी कि 4 के वर्ग को देना है 5 के भाग, 4 का वर्ग हो जाएगा 16, अब इसमें 5 से भाग देना है, 5 त्रिका 15 तक कट गया, 16 में से जब 15 तक कट गया तो शेष आपका कितना बचा, 1, रिमाइंडर बचा 1। सी ऑप्शन सवाल का सही जवाब है। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला सवाल है, कोई संख्या 35 से उतनी ही बड़ी है जितनी वह 71 से छोटी है, तो वह संख्या क्या है। ऐसा सवाल कभी भी रहे, इससे आसान तरीका अभी तक आपको नहीं मिला होगा जो मैं बताने वाला हूं। ऐसा सवाल कभी भी मिले, दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड कर दो, 35 प्लस 71 दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड, 5 और 1 6, 3 और 7 10, 106 हो गया, 2 से डिवाइड कर दो कितना जाएगा 53 यानी कि 53। वो संख्या हमारी क्या है, 53 है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही, कितनी है 53। ये मैंने क्या लिख दिया, 13 लिख दिया, 53 है, गलती से 13 लिख गया। अब देखो 35 से बड़ी होनी चाहिए, ठीक है, 35 से बड़ी होनी चाहिए और 71 से छोटी होनी चाहिए। 35 से क्या होनी चाहिए, बड़ी यानी कि प्लस, और 71 से क्या होनी चाहिए, छोटी यानी कि माइनस। जितना प्लस होगा उतना ही माइनस, यानी कि जितनी बड़ी है 35 से उतनी ही छोटी है 71 से। 35 से 53 हो गया, कितना बड़ा है, 18 बड़ा है, और 75 से 53 हो गया, कितना छोटा है, 18 ही छोटा है। ठीक है, तो यही तो बोला था कि 35 से जितनी बड़ी है उतनी ही 71 से छोटी है, वह संख्या क्या है। तो वह संख्या पता करने का सबसे आसान तरीका क्या है कि 35 और 71, 75 नहीं सॉरी 71, ये 71 से छोटा है, तो आपको सबसे आसान तरीका यही है कि 75, वो 35 और 71 दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड कर दोगे, सही जवाब आपको मिल जाएगा। दोस्तों बिना लाइक करे मत जाना, इतना काम तो कर देना लाइक, शेयर। जो बच्चे नए हैं, अभी अभी तैयारी करना शुरू किया है, तो उनसे यही रिक्वेस्ट करूंगा मैं, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे, ठीक है, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन दबा देना, जो घंटी का निशान है उस पर दबा के ऑल पे क्लिक कर देना, जिससे कि हमारा वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बराबर मिलता रहे। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।